हेक्टेर लाए हैं किसान भायों के लिए आधोनिक तक्नीक वाला सोलर यूवी लाइट ट्राप इस ट्राप की मदद से आप फसलों को नुकसान परचाने वाले हानिकार कीट पतंगों से छुटकार अपा सकते हैं बिना किसी कीट नाशक का इस्तेमाल किये हेक्टेर लाइट ट्राप दिन में सौर उर्जया से चार्ज होता है और सुर्य अस्त होने के समय आटोमेंटिकली जल जाता है इसमें लगी यूवी यानि अल्ट्रा वाइलेट लाइट हानिकार कीटों को अपनी ओर आकरशित करती है और उनको ट्राप करती है चार घंटे चलने के बाद ये ट्राप स्वतव बंद होता है और फिर सुर्य अस्त होता है ताकि सिर्फ आनिकार कीट जो कि सुर्यास्त और सुर्य अस्त होते हैं वो ही पकड़े जाएं हेक्टेर सोलर ट्राप में आधोनिक लिथियम आयन बैटरी का यूज किया गया है जिसकी लाइफ बहुत लंबी होती है और केसिंग के अंदर होने से चोरी भी नहीं की जा सकती नमस्कार जी मैं मंजीत चौहान चौपाल की देवत पंचायद का रहने वाला एक किसान है हमारे एरिये में रूट बोलर गी बहुत जादा समस्या है और मैं थोड़ी इंट्रोड़क्शन रूट बोलर के बारे में देना चाहूंगा ही जो जैनका साैकल है यह थी स्टेज का है बीटल आपस में मैटिंग करते हैं मेल-फी-मेल और उसके बाद फिर एग स्टेज पे जाते हैं पिर एग्ज हैच के नीचे वापिस हमारी स्टे चेल में चले जाते हैं आर लगबगरल 2 साल तके लारवा बनके गढ़ेक नीचे रहते हो दिमेने वंन्यमति. जिसको हम रूट गोरर के नाम से जानते हैं. हमने एक तरीका प्ना जए तॕ अबनाया थाruckा प्रम एक निसेक्ट्क खत्म करने का. पकड़के करते हैं या हमारी जो साधी लाइटे थी उसके पास आते थे और फिर हमारे को है हेक्टर केमपनी का इनका सोलर ट्रैफ पिला और इसके माधियम से निजाद पाने की कोशिश की है तो इसमें यह जो मेन बीटल यह जो बीटल है जिससे यह लारवा ड्वाल्प होता है यह यह बीटल है तो यह काफी संख्या में हमारे पास यह इस इस इंसेक ट्रैप की वैसे ही कठे हुए है और रगता है कि इसके माधियम से हम इस समस्या से निजात पाक सके यह जो बीटल हम लोगों ने अभी देखा य एक बार में लगभग दो से धाइसो एक्स देते हैं और उसमें से अगर लगभग लार्वा स्टेज पे अगर पचास साथ भी चल जाते तो हमारे लिए बहुत प्रॉब्लम वाली बात है तो अगर हम फिर्सिस बीटल को लगभग एक दिन में चॉबिस गंटे में लगभग दस बारा भी पकड़ते हैं तो हमारा एक डेट बिने में पूरा मला हम इसका साइकल ब्रेक कर सकते हैं